अगर आप पहली बार आप लोग मुझे देखने आए हैं यहाँ पर तो मेरा नाम अदिति है और कंप्यूटर साइंस से मैंने अपना जेआरएफ क्वालिफाई किया और आप सभी लोगों के लिए paper 1 और पेपर 2 दोनों की ही क्लासेस लेकर आते हैं jrfadda पे। अगर आप सभी लोगों को ऐसा लगता है कि आप लोगों को पढ़ाया हुआ पसंद आता है, आप हमारे साथ में कंटिन्यू करना चाहते हैं अपनी जेआरएफ की जर्नी के अंदर, आप हमें हमारे साथ में इस पार्टिसिपेशन के साथ में आगे लेके जाना चाह रहे हैं, तो आप लोगों के लिए jrfadda के ऊपर आपके सारे कोर्सेज भी आते हैं, आपकी सारी टेस्ट सीरीज भी है जो इस वक्त अवेलेबल है। तो अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं तो आपके लिए सारी की सारी चीज़ें अवेलेबल है। आपका सपोर्ट नंबर आपके सामने है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, पूरी की पूरी मॉक टेस्ट आप ले सकते हैं। अब देखो, मैं तीन अप्रोचेस आपको बता रही हूँ रिसर्च के एथिक्स के प्रिंसिपल्स को समझने के लिए या याद रखने के लिए। तीन अप्रोचेस होती है। एक होती है आप लोगों की डिओंटोलॉजिकल स्टेप्स, एक होता है आपके स्केप्टिसिज्म, एक होती है आपके यूटिलिटेरियनिज्म। ये जो सारे के सारे पॉइंट्स है आप लोगों के, इनमें ये कह सकते हो कि अलग-अलग विचार है। जैसे आप लोगों को पॉजिटिविज्म, पोस्ट पॉजिटिविज्म, इंटरप्रेटिविज्म, अलग-अलग अप्रोचेस है ना रिसर्च की, बिल्कुल वैसे ही एथिक्स अलग-अलग भाषा में अलग-अलग लोगों की अलग-अलग अप्रोच के बिहाफ पर डिफाइंड है। सबसे पहले आते हैं आप लोगों के लिए कौन सी अप्रोच आपके लिए आती है, डिओंटोलॉजिकल अप्रोच। ये डिओंटोलॉजिकल अप्रोच ये कहती है कि भाई आपने जो भी रिसर्च प्रोसेस अपनाई है, जो भी रिसर्च के अंदर आप कार्य कर रहे हो, ये आपको बताना है कि यूनिवर्सल कोड के बिहाफ पे चल रही है कि नहीं चल रही है। मतलब जो यूनिवर्स में फॉलो होता है उस लॉ को अप्लाई करनी चाहिए। जैसे यूनिवर्सली हम कहते हैं कि भाई किसी का मर्डर करना जुर्म है, क्या कह रहे हैं, किसी का मर्डर करना जुर्म है, ये यूनिवर्सल कोड है। ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर स्टेट में है, इस स्टेट में है, उसमें है, नहीं, पूरी दुनिया में यही रूल फॉलो किया जाता है। तो ये हो गया डिओंटोलॉजिकल अप्रोच, जो यूनिवर्सल के बिहाफ पर चलता है, इसके यूनिवर्सल के बिहाफ पर। एक होता है स्केप्टिसिज्म। अब देखो यहाँ पर ये स्केप्टिसिज्म का मतलब ये होता है कि जो आपके रिसर्च के एथिक्स के प्रिंसिपल है ना मैम, ये यूनिवर्सल नहीं है, ये यूनिवर्सल नहीं है। ये किस पर डिपेंड करते हैं, ये डिपेंड करते हैं कि भाई किसी एक इंडिविजुअल के ऊपर। जैसे मैं एक बात बताऊं आप लोगों को कि कोई एक छोटी सी बच्ची है, ठीक है, उस छोटी सी बच्ची को भूख लग रही है। अब वो क्या कर रहा, उसने देखा कि यार एक शॉप है जहां पर बहुत सारे बिस्किट के पैकेट्स रखे हैं, छोटी सी बच्ची है, उसको बहुत भूख लग रही है, उसने जाके क्या किया, बिस्किट का पैकेट उठा लिया और भाग गई। अब इस सिचुएशन के अंदर उस बच्ची पर आप क्या कहोगे, क्या उसने चोरी करी है? मैम चोरी तो देखो करी है, तो क्या उसने एथिकल ग्राउंड्स को वॉयलेट किया है? मैम देखिए अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर उस इंडिविजुअल के बिहाफ पर देखा जाए तो वो छोटी सी बच्ची है, उसको भूख लगी थी तो उसको भूख लगी, बिस्किट देखा उसने उठा लिया। वेयर एज यूनिवर्सल कोड के अंदर देखा जाता, अगर डिओंटोलॉजिकल अप्रोच में लगाती तो भाई किसी ने भी करी हो, क्या भी किया हो, कुछ भी किया हो, चोरी मतलब चोरी है। दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है कि एक तो कहता है कि नहीं यूनिवर्सली सारी चीजें फॉलो होनी चाहिए, अगर ऐसी अप्रोचेस लग रही है तो डिओंटोलॉजिकल है। स्केप्टिसिज्म क्या बोलता है, स्केप्टिसिज्म बोलता है मैम कि ये पर्टिकुलर पे डिपेंड करता है। अब जाहिर सी बात है यार, उसको भूख लग रही है, उसके लिए उस वक्त जो था वो बिस्किट का पैकेट सिर्फ उसकी नेसेसिटी के तौर पर उसने किया, ऐसा नहीं था कि शौक के तौर पर उसने चो-, चोरी करी है। तो कुल मिला के ये इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है, खुद की प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करेगा, और ये डिपेंड करता है कि सामने वाला जो बंदा है उसका क्या सोच है या वो क्यों कर रहा है, कोई भी काम कर रहा है। देन आता है आपका यूटिलिटेरियनिज्म। देखो यहाँ पर यूटिलिटी वर्ड आ रहा है। यूटिलिटी वर्ड का जो मतलब होता है उसका मतलब ही यही होता है कि ये देखना कि भाई इससे हमें क्या फायदा हो रहा है, इससे हमें क्या बेनिफिट हो रहा है। जैसे ज्यादातर रिसर्च के एथिक्स के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोगों का यही अप्रोच लगती है। अब आप सोच के देखना कि आपको जो है वो सैम्पलिंग करनी है। अब सैम्पलिंग करते समय जो है आप या तो प्रोबेबिलिस्टिक सैम्पलिंग लगाओगे या फिर आप लोग लगाओगे नॉन प्रोबेबिलिस्टिक सैम्पलिंग। दो तरीके की या दो प्रकार की आपकी सैम्पलिंग होती है। मैम जब हम लोग नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग लगाते हैं तो आपको पता है इसके अंदर जो रिसर्चर होता है उसकी बायसनेस आती है। रिसर्चर अपने फायदे से क्या करता है, सैम्पल सिलेक्ट करता है। अब जाहिर सी बात है कि मोदी जी से पूछा जाएगा कि बताइए मोदी जी कि आपके इंडिया की लिटरेसी रेट कितनी है। अब मोदी जी से यूएन के अंदर लिटरेसी रेट पूछी गई, उनको तो अच्छा ही दिखाना है ना इंडिया को, तो वो क्या बोलेंगे, वो केरला का एग्जाम्पल देंगे कि देखिए आप केरला में जाइए, हमारे लिटरेसी रेट बहुत अच्छी है, हमारे देश में बहुत पढ़े लिखे लोग हैं। वो थोड़ी ना बिहार बताएंगे या फिर राजस्थान बताएंगे या फिर कोई और स्टेट बताएंगे, वो क्या बताएंगे, वो बताएंगे आपके लिए केरला। क्यों? उनको पता है कि उस चीज से उनको बेनिफिट है। यही तो नॉन प्रोबेबिलिस्टिक सैम्पलिंग में हम लोगों ने पढ़ा है, जो कि नॉन रैंडम सैम्पलिंग भी होती है आप लोगों के लिए कि मैम ये बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने जो भी सैम्पलिंग अपनाई है उससे आपको कितना फ़ायदा हो रहा है। इस टाइप की अप्रोच लगाना आपके लिए क्या होता है, यूटिलिटेरियनिज्म होता है। यूटिलिटी बेस्ड जो आप लोगों के एथिकल प्रिंसिपल्स होते हैं। सही है, तीन अप्रोचेस बताई है, जिसने पहली बार पढ़ी है सारे के सारे भाई कीवर्ड से लिख लेना। डिओन्टोलॉजिकल है, D for deontological, D for दुनिया, जो पूरी दुनिया के अंदर फॉलो होते हैं। D for deontological, D for दुनिया, पूरी दुनिया में मैम जो रूल्स फॉलो होते हैं वो डिओन्टोलॉजिकल। आपके लिए आ गया स्केप्टिसिज्म। ये जो स्केप्टिसिज्म है मैम ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल के ऊपर, भाई खुद के ऊपर डिपेंड करता है मैम। और फिर आता है यूटिलिटी वाला। यूटिलिटी वाला मतलब कितना मुझे इससे बेनिफिट हो रहा है, कितना मुझे इससे लॉस होगा। हर चीज में मोल भाव करके काम करना। क्लियर? <clears throat> क्लियर है ना? इससे मैं आपको फिर बता रही हूँ, गारंटी है कि एक सवाल बनेगा एग्जाम के अंदर, गारंटी बोल रही हूँ कि एक सवाल बनेगा ही बनेगा यहां से। ठीक है जी, हो गया। आगे चले इसी चीज पर देखो, डिओन्टोलॉजिकल रॉन्ग और राइट आप लोगों को पहले से बताया जाए। स्केप्टिसिज्म की अगर मैं बात कर रही हूँ तो कह रहा है कि why don't you think the report has any detailed analysis, just a gut feeling. Basically यहाँ पर ये गट फीलिंग के बिहाफ पर बात कर रहा है कि भाई यहाँ पर जो है मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मेरा गट ऐसा कह रहा है, है ना। आपके लिए होता है ना कि यार ये काम मुझे नहीं करना यार, क्यों नहीं करना है ना, मम्मी और पापा से बिल्कुल परमिशन लेके चले तो गए थे गोवा, पर गोवा में जाके अभी क्या क्या करना है, को कुछ दोस्त तो सब कुछ कर रहे हैं, आप ऐसे बोलो नहीं नहीं यार मेरे को ये नहीं करना है ना, मैंने मम्मी पापा से पूछा नहीं है, या मुझे नहीं लगता है कि ये एक सही काम है। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप अपना गट फीलिंग, स्केप्टिसिज्म इंडिविजुअल के ऊपर बेस्ड है। हाँ ठीक है, सामने वाला कुछ भी कर रहा हो, बट नहीं, मेरा ये गट फीलिंग कहता है कि मैं ये नहीं करूंगी, है ना। ये जो स्केप्टिसिज्म होता है बहुत जरूरी होता है लाइफ में आपके प्रिंसिपल्स के लिए, जैसे हम भी यूज करते हैं, जैसे मैं आपको हमेशा बोलती हूँ चाहे कुछ भी हो जाए मैं ये काम नहीं करूंगी तो नहीं करूंगी, है ना, फालतू के वीडियो नहीं बनाऊंगी तो नहीं बनाऊंगी, चाहे कितने भी उससे व्यूज आए, मुझे भी पता है कि मैं वो वीडियोस बनाऊंगी तो मेरे भी करोड़ों व्यूज आ जाने हैं, बट मेरे को वो नहीं करना है क्योंकि मेरा गट अलाउ नहीं करता, मेरा मन नहीं है। हाँ बनाने तो पूरी दुनिया को पागल बनाते हैं, बच्चे को कुछ भी बोलते हैं वीडियो के अंदर, बट मैं वो नहीं बनाऊंगी, ये मेरा गट फीलिंग है, गलत नहीं है, सही गलत वाली बात नहीं है। उनको अच्छा लगता है, उनका गट अलाउ करता है, मेरा गट अलाउ नहीं करता है। कुछ काम मेरा गट अलाउ करेगा, उनका नहीं अलाउ करेगा, इस तरीके से, <laughs> ठीक है ना। फिर आता है यूटिलिटी वाली बात। यूटिलिटी वाली बात का क्या मतलब है कि मैम देखो ये बता रहा है कि भाई यहाँ पर जो है इसे करने से मुझे कितना फायदा होगा, इसे करने से मुझे कितना नुकसान होगा। जैसे कि she is a good person जिसके चार बच्चे हैं और जो है ये अपने नेबर्स को भी बहुत प्यार से रखती थी और बहुत सारे लोगों को हेल्प करती थी। यार ये जो है एक अच्छी लेडी है, इसको मुझे बचा लेना चाहिए। बैटमैन कह रहा है कि यार इसको ना बचा लेना चाहिए, अच्छी अच्छी औरत है, ठीक है ना। यार ये जो है बहुत खराब औरत है, ये बहुत लड़ती है आंटी जी, पूरा दिन में हमारे को परेशान कर रखा है, इनको मत बचाओ। बैटमैन भी ऐसे डिसाइड करके लोगों को बचा रहा है, तो वो भी डिसाइड कर रहा है कि किसको बचाने में फायदा है, किसको बचाने में फायदा नहीं है। Then आता है कि भाई ये देखो जोकर जो है, जोकर को कर दिया और वुमेन को बचा लिया। इस तरीके से आप लोगों के लिए यूटिलिटिज्म फॉलो होती है। समझ में आ गया। इसके अलावा देखो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड है जैसे कि डिसेप्शन, इस पर भी प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर सवाल बना था। डिसेप्शन का मतलब ये होता है कि आप सभी लोग जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं आपके, उनका जो फुल डिस्क्लोजर है उसके अंदर लैक अगर होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं डिसेप्शन। डिसेप्शन का मतलब ही होता है हिडन, ठीक है ना। अगर मैं बोलूँ आप सभी लोगों के लिए कोई भी एक वैलिड रिसर्च आप लोग करना चाहते हो तो उस समय पर ये डिसेप्शन वाली बात ही मैंने अभी आपको समझाई। जरूरी नहीं है कि सारी की सारी चीजें आप लोग सामने रखो आपके रिपोर्ट के अंदर, कुछ चीजें मैम छुपी हुई होनी चाहिए, डिसेप्टेड फॉर्म में अंदर रहनी चाहिए, सही है। तो अगर डिसेप्शन को अगर हम बोले कि ढंग से क्लियरिफाई नहीं किया है आपने, ढंग से नहीं बोला है, तो इसके बहुत सारे डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपका जो पेपर है, आपका जो थीसिस है वो रिव्यू होता है, और रिव्यू कमेटी को अगर आपने ढंग से नहीं बताया है तो आपका रिव्यू रुक सकता है। तो आपको ये एडजस्ट करना पड़ेगा कि भाई कहाँ पर कितना आइडेंटिटी डिस्क्लोज करना है, है ना, क्या चीज़ें बतानी है और क्या चीज़ें नहीं बतानी है।
देन आता है डीब्रीफिंग। ये वर्ड आपने सुना होगा कई बार। डीब्रीफिंग का मतलब क्या होता है? अगर मैं बोलूँ आप सभी लोगों के लिए, डीब्रीफिंग का मतलब ये होता है थोड़ा बहुत बताना, थोड़ा बहुत छुपाना। ये इसका आसान भाषा में मतलब है। इसे हम लोग बोल सकते हैं पोस्ट स्टडी इंटरव्यू है जो कि आप सभी लोग करते हो और एक्सप्लेन करते हो कि भाई हमने जो ये रिसर्च प्रोसेस इसमें क्या किया, कैसे किया। जैसे फॉर एग्जांपल जब मूवी रिलीज होती है तो एक्टर्स आते हैं ना, एक्टर्स आते हैं और प्रमोशन करते हैं अपनी मूवी का, तो पूरी मूवी की कहानी थोड़ी सुना देते हैं आपको मैम, थोड़ा सा डीब्रीफ करते हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ें बताते हैं कि इसका ये मतलब है, इस मूवी में ये है, इसका जॉनर ये है, इसकी ऑडियंस ये है, फलाना है, ढिमकाना है, थोड़ा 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 मैम बताते हैं सो दैट आपको एक आइडिया लग जाए कि क्या हो रहा है। बिल्कुल वैसे ही हम रिसर्च का एक आइडिया, उसकी नेचर के बारे में ये सब हम बताने की कोशिश कर रहे हैं सो दैट लोगों को एक आइडिया लग जाए। तो कुछ चीज़ें छुपाना, कुछ चीज़ें बताना, समझ में आया? <clears throat> देन आता है आप लोगों के लिए डी हॉक्सिंग। देखो डी हॉक्सिंग और आप लोगों का डीसेंसिटाइजेशन है ना, सेंसिटाइजेशन। अब ये जो दो वर्ड्स हैं, ये क्यों मैं इतना एम्फेसाइज इन पर कर रही हूँ या क्यों मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि इनको थोड़ा अच्छे से समझ लो या अच्छे से पढ़ लो। देखो आपके लिए जो डीब्रीफिंग होती है ये दो और आपकी चीजों में रहती है। जैसे कि डी हॉक्सिंग की अगर मैं बात करूं तो इसका मतलब ये है कि जितने भी आपके पार्टिसिपेंट्स हैं आप उनको ये बताने की कोशिश कर रहे हो कि भाई ये जो काम है ये आपके लिए किया जा रहा है और हम जो है इसीलिए डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। आप अपना पूरा का पूरा रिसर्च तो समझा नहीं सकते हो ना जिससे आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो उससे, तो आप क्या करोगे, उनको थोड़ा बहुत बताओगे। अब जैसे वो ताऊ जी के सेकंड वाले नेबर थे, आप उनको बताओगे कि हम आपसे ये डेटा क्यों ले रहे हैं, हम हम क्या करना चाहते हैं, हमारा मोटिव क्या है। हम यहाँ पर बैठ के चुगल आंटी के साथ आए नहीं कि आओ ताऊ जी बैठ के चुगली करें, हम वो करने नहीं आए हैं। हम जो है आपसे डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, हम जो है समझने की कोशिश कर रहे हैं कि लोगों की मानसिकता कैसी होती है, ऑनर किलिंग क्या होता है, इसलिए हम ये सब कर रहे हैं। उनको बस हम ये बताएंगे। तो ये होता है आपका डीहॉक्सिंग, ये करना जरूरी भी है, सही है। देन आता है आप लोगों के लिए डीसेंसिटाइजेशन। देखो सेंसिटिव का मतलब क्या होता है, जो कि कैसा होगा, जो कि बहुत मैम पर्टिकुलर है, है ना, जिससे भावनाओं पर क्या हो सकता है, फर्क पड़ सकता है। तो हमें ये ध्यान भी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि अगर आपकी रिसर्च के अंदर या आपके पूरे के पूरे रिपोर्ट के अंदर किसी भी तरीके से आपने कुछ भी ऐसी चीज़ें लिखी है या कोई भी ऐसा टॉपिक आपने चूज़ किया है जो थोड़ा सेंसिटिव हो सकता है, लोगों को हर्ट हो सकता है, उनकी फीलिंग्स पर जो है वो इन्फ्लुएंस हो सकता है, तो हम ये कोशिश करते हैं कि हम उसको पहले से ही मेंशन करें। जैसे आप मूवी भी देखते हो या कुछ भी करते हो या कोई किताब पढ़ते हो तो उसमें पहले ही मेंशन किया जाता है कि देखिए हम यहाँ पर किसी की भी फीलिंग्स को, किसी के भी कास्ट पे, रिलीजन पे हम कोई कमेंट करना नहीं चाहते, हम बस अपना परसेप्शन है जो यहाँ पर लिख रहे हैं या इस मूवी में दिखा रहे हैं। ये करना बहुत ज़रूरी है। इसे हम लोग कहते हैं डीसेंसिटाइजेशन या सेंसिटाइजिंग, कि हम बता दे रहे हैं कि भाई हम ये क्यों कर रहे हैं।